Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ क्लास 11 की जो आपकी woven words बुक है उसके essay number 3 patterns of creativity की summary and understanding of the text के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स आज मैं कवर करूँगी। अगर आपने मेरे इस एसे के एक्सप्लेनेशन का वीडियो नहीं देख, देखा है अगर, तो मैं आपको बिल्कुल सजेस्ट करूँगी कि 1 आवर का ही वो वीडियो है, आप बिल्कुल उसे मिस मत करिएगा, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है इस एसे में हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है। समरी में मैं आपको मैक्सिमम हर लेवल तक आपको कवर कराऊंगी, लेकिन मेरा पर्सनल आपसे ये एक, अ, रिक्वेस्ट समझ लीजिए कि मैं ये चाह रही हूँ कि आप इसका एक्सप्लेनेशन का वीडियो बिल्कुल भी ना छोड़ें, क्योंकि each and every line of this essay is important for me. Okay, so let's start with the summary of the essay. The essay Patterns of Creativity is by a renowned astrophysicist S Chandrasekhar. तो ये जो एसे है जिसका नाम है patterns of creativity, ये बहुत ही रिनाउंड, बहुत ही फेमस एस्ट्रोफिजिसिस्ट ने लिखा है, जिनका नाम है एस चंद्रशेखर। अब एस्ट्रोफिजिसिस्ट कौन होते हैं? ये वो लोग होते हैं जो यूनिवर्स को समझते हैं, स्टार्स, प्लैनेट्स, इन सब को समझते हैं और इनमें अपने फिजिक्स के कॉन्सेप्ट्स अप्लाई करते हैं, उन्हें हम कहते हैं astrophysicist. In this essay he represents, he presents a comparison between the patterns of creativity of the arts and that of sciences. तो इस एसे में वो क्या दर्शा रहे हैं हमें कि जितने भी लोग पैटर्न ऑफ क्रिएटिविटी यानी कला की जो ये क्रिएटिविटी का जो पैटर्न है, जितने भी लोग आर्ट की फील्ड में यूज़ करते हैं एंड जितने भी लोग साइंस यानी विज्ञान की फील्ड में यूज़ करते हैं, इन दोनों में डिफरेंस क्या है। यानी patterns of creativity in the field of art and patterns of creativity in the field of science यानी विज्ञान, और इन दोनों में क्या कंपैरिजन है, ये हमको आज एक्सप्लेन करने की कोशिश करी हमारे एसेइस्ट ने, यानी जिसने ऐसे लिखा है। The essayist begins with a question as to the reason for difference in the patterns of creativity among the practitioners in the art and the practitioners of the science. Practitioners यानी वो लोग जो एक पर्टिकुलर चीज़ को प्रैक्टिस करते हैं, बढ़ावा देते हैं या फॉलो करते हैं। तो जो प्रैक्टिशनर्स हैं आर्ट के और जो प्रैक्टिशनर्स हैं साइंस के, दोनों अपनी अपना अलग-अलग पैटर्न यूज़ करते हैं क्रिएटिविटी का, यानी अपना अपना क्रिएटिविटी, अपना अपना टैलेंट और माइंड यूज़ करते हैं अपनी अपनी फील्ड में। तो इन दोनों फील्ड में जो पैटर्न ऑफ क्रिएटिविटी यूज़ हो रही है, इसमें क्या डिफरेंस है, यानी इसमें दोनों क्या अलग कर रहे हैं, वो भी समझाने की कोशिश की हमारे एसेइस्ट ने, यानी जिन्होंने ये ऐसे लिखा है।
He attempts to answer the same indirectly by giving few remarks. तो एसेइस्ट ने, यानी जो हमारे ऑथर हैं, उन्होंने डायरेक्टली तो इन क्वेश्चंस के आंसर्स नहीं दिए, पर पूरे चैप्टर को एक्सप्लेन करते हुए अलग-अलग साइंटिस्ट, अलग-अलग पोएट्स के द्वारा लिखी गई कुछ लाइनें एक्सप्लेन करते हुए हमें एक इनडायरेक्टली कुछ रिमार्क्स दिए हैं, कुछ आंसर्स दिए हैं, जिससे हम कहीं ना कहीं अपने आंसर तक पहुंच जाएं। डायरेक्टली ये नहीं बताया कि लिटरेचर या आर्ट अच्छा है या साइंस अच्छा है, लेकिन एग्जाम्पल्स देख के उन्होंने हमारे ऊपर छोड़ दिया कि अब आप समझो कि आपको क्या बेटर लगता है। The essayist considers the perspectives of scientists and poets towards each other. तो जो हमारे ऑथर हैं, जो एसेइस्ट हैं, वो ये बताने की कोशिश करते हैं कि जितने भी साइंटिस्ट हैं, जितने भी वैज्ञानिक हैं और जितने भी पोएट्स हैं, जितने भी कवि हैं, इन दोनों का एक दूसरे के प्रति क्या पर्सपेक्टिव है, यानी दोनों एक दूसरे को किस नज़रिए से देखते हैं और दोनों का एक दूसरे के प्रति क्या एटीट्यूड है। He quotes Keats, Wordsworth and Louis Dickinson to demonstrate their negative attitude towards science. तो वो क्या बताते हैं इस चैप्टर में, अलग-अलग बड़े-बड़े दिग्गज इंग्लिश पोएट्स के बारे में, जैसे John Keats, William Wordsworth, Louis Dickinson, इन सब के बारे में बताते हैं और इनके द्वारा कुछ लिखी गई लाइंस या कुछ कविताएं की पंक-, कविताओं की पंक्तियाँ को एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं और बताने की कोशिश करते हैं कि कैसे ये बड़े-बड़े पोएट्स का कितना नेगेटिव एटीट्यूड है साइंस के लिए, यानी विज्ञान के प्रति, कि वो लोग विज्ञान को बिल्कुल पसंद नहीं करते। चंद्रशेखर, जो हमारे एसेइस्ट हैं, discusses the differences of views between the three poets. तो जो ये तीनों पोएट्स हैं, जॉन कीट्स, विलियम वर्ड्सवर्थ और लुइस डिकिंसन, इन तीनों पोएट्स के क्या व्यूज़ हैं, क्या विचार हैं साइंस को लेके, और वो लोग कितने डिफरेंट हैं, यानी अपनी पोइट्रीज, अपनी इंग्लिश, अपने लिटरेचर को लेके कितने डिफरेंट है, साइंस से कितने दूर है, वो उन्होंने यहाँ समझाने की कोशिश की है। In the essay he remarks that Wordsworth draws his readers attention towards nature. तो उन्होंने बताने की कोशिश करी कि जो विलियम वर्ड्सवर्थ है वो अपने रीडर्स, जो भी जैसे हम लोग उनकी बुक्स रीड करते हैं या उनकी पोइट्री रीड कर रहे हैं, तो अपने रीडर्स का ध्यान किस तरफ आकर्षित करने की कोशिश करिए, नेचर की तरफ, यानी नेचर, कुदरत, इन सबको बहुत पसंद करते हैं। और ये बताया है कि अगर साइंटिस्ट का एक हाथ भी लग जाए नेचर की किसी ब्यूटीफुल चीज़ पे, तो वो चीज़ समझो ख़राब हो जाएगी, क्योंकि साइंटिस्ट हर चीज़ को खोल खाल के डाइसेक्ट कर देते हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं और हर ब्यूटीफुल चीज़ को बर्बाद कर देते हैं। And Keats talks about the dual face of human nature. और जो कीट्स है, यानी जॉन कीट्स बड़े पोएट हैं, वो एक इंसान के ड्यूअल फेस, दो मुँह जो चेह-, दो मुँह चेहरे जो होते हैं इंसान के, कि सामने से दिखते अच्छे लेकिन होते बुरे हैं। जैसे साइंटिस्ट के बारे में बताया कीट्स ने कि ये बताएंगे बहुत अच्छा, लेकिन कहीं ना कहीं एक्सपेरिमेंट करते अच्छी चीज़ों को भी बर्बाद कर देंगे।
रेनबो जो कि इतनी ब्यूटीफुल चीज़ है, उसको एक कॉमन स्तर पे लाके ये छोड़ देंगे कि अरे रेनबो हाँ नॉर्मल है, हाँ इसमें इतना ही कलर होता है, ये इस तरीके से आती है, मतलब इतनी ब्यूटीफुल चीज़ को भी अपने साइंटिफिक कॉन्सेप्ट लगा के ये बर्बाद कर देंगे। विच इज़ इनसेपरेबल, और ये चीज़ इनसेपरेबल है, यानी इसको आप सेपरेट नहीं कर सकते कि जो साइंटिस्ट है वो ये एक्सपेरिमेंट ना करे या ये वो ब्यूटीफुल चीज़ों को बर्बाद ना करे, ऐसा हो नहीं सकता। इन कॉन्ट्रास्ट, इसी के ऑपोजिट शेले रिप्रेजेंट्स या presents a completely different view about science in his poems. इसी के विपरीत, यानी ये जो तीन पोएट्स हैं इसी के विपरीत एक और बड़े पोएट हैं शेले, ये क्या प्रेजेंट करते हैं, बिल्कुल अलग नज़रिया प्रेजेंट करते हैं अपनी पोएम्स में, अपनी कविताओं में साइंस को लेके। यानी ये है तो पोएट, कवि है, लेकिन साइंस को हर एक चीज़ में इंक्लूड करते हैं अपनी काम में, अपनी पोएट्रीज में, यानी ये पसंद करते हैं साइंस को पोएट होने के बावजूद भी। Wordsworth and Keats were critical about the exploitation of nature. जो विलियम वर्ड्सवर्थ और जॉन कीट्स थे वो काफ़ी क्रिटिकल, काफ़ी सीरियस थे इस चीज़ को लेके कि नेचर, कुदरत को बहुत एक्सप्लॉइट किया है, बहुत बर्बाद किया है साइंस ने। Whereas Shelley enjoyed the scientific discoveries, लेकिन जो शेले बड़े पोएट थे वो बहुत इंजॉय करते थे जो भी साइंटिस्ट्स ने डिस्कवरीज करी हैं, यानी खोजें करी हैं या नई नई चीज़ें हमें लाके दी हैं, हमारे टेक्नोलॉजी हमें जो लाके दी है, उन्होंने उसको ख़राब नहीं समझा, उसको पॉजिटिव वे में लिया शेले ने। ठीक। He quotes Louis Dickinson's remark on literature, which states that science expels literature and represents the counter argument made by Peter Medawar. अब जो एक और थर्ड पोएट है लोइस डिकिंसन, ऑथर ने उनके भी कुछ चीज़ें कोट करी हुई हमें बताई हैं, यानी उनकी भी कुछ कही हुई बातें बताई हैं। उन्होंने ये बताया कि जब भी साइंस आता है, यानी जब भी साइंस की बात होती है तो साइंस लिटरेचर को, साहित्य को एक्सपेल कर देता है, यानी दूर भगा देता है। यानी जहाँ साइंस की बात होगी वहाँ लिटरेचर की बात साइंस होने ही नहीं देता। लेकिन ये बात सुन के पीटर मेडावर नाम के साइंटिस्ट को बुरा लगा और उन्होंने साइंस के डिफेंस में, साइंस के बचाव में बोला कि बल्कि ऐसा होता है कि जब लिटरेचर की बात होती है तो लिटरेचर साइंस को दूर भगा देता है, यानी एक्सपेल कर देता है। यानी जब लिटरेचर की बात होती है तो वो साइंस के कॉन्सेप्ट्स और लॉजिक को अप्लाई होने की जगह ही नहीं देता। ठीक। According to Chandrasekhar, Shelley is the most suitable to be considered as a scientist's poet, as his works reflect a harmonious combination of science and poetry. तो जो हमारे ऑथर हैं एस चंद्रशेखर, उनके हिसाब से जो शेले पोएट है ये इस दुनिया के सबसे सूटेबल, सबसे बेस्ट पोएट है और उनको उन्होंने कहा है कि वो साइंटिस्ट्स पोएट हैं, यानी कहने को तो कवि हैं लेकिन साइंटिस्ट्स के पोएट हैं, वैज्ञानिकों के कवि हैं, यानी विज्ञान को ध्यान में रखते हुए, बेस रखते हुए वो अपनी कविताएं लिखते हैं। और जितना भी उन्हों-, उनका काम है, जितनी भी उन्होंने पोएट्रीज, कविताएं लिखी हैं, उसमें एक हारमोनियस कॉम्बिनेशन बताया गया है उन्होंने साइंस और पोएट्री का, यानी उन्होंने साइंस और पोएट्री यानी साइंस एंड लिटरेचर को का कॉम्बिनेशन किया है, जोड़ा है और उसके बाद अपना काम एक हारमोनियस यानी पोलाइट तरीके से प्रेजेंट किया है दुनिया वालों के सामने। यानी कभी भी ऐसा शो नहीं किया उन्होंने कि अरे साइंस ख़राब लिटरेचर अच्छा, या लिटरेचर ख़राब साइंस अच्छा, नहीं, एक पोलाइटली, पोलाइट कॉम्बिनेशन किया उन्होंने दोनों चीज़ों का और दोनों को साथ लेके चला है उन्होंने अपनी पोइट्रीज के through. Chandrasekhar has quoted several works of Shelley, including the poem The Cloud, the essay A Defense of Poetry. तो हमारे ऑथर ने शेले नाम का जो ये पोएट है, ग्रेट पोएट, इनके काफ़ी सारी चीज़ों के आ, मतलब पोएम्स, जैसे उन, उनकी जो पोएम थी द क्लाउड, उसकी कुछ लाइनें हमें एक्सप्लेन करी हैं, और जो उन्होंने एक ऐसे लिखा है अ डिफेंस ऑफ पोएट्री, उसकी भी कई लाइनें हमें एक्सप्लेन करी हैं चैप्टर में। फिर उन्होंने एक प्ले लिखा था प्रोमैथ्यूज अनबाउंड, इसकी भी काफ़ी सारी लाइंस उन्होंने एक्सप्लेन करी हैं to further establish his point of view in the essay, ताकि वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू, अपना विचार हमारे सामने रख पाए कि उनका क्या विचार है, क्या पॉइंट ऑफ व्यू है साइंस और लिटरेचर को लेके। तो ये सब चीज़ें उन्होंने इस एसे में एक्सप्लेन करी है, शैले के अलग-अलग कामों का एग्जाम्पल देके, यानी अलग-अलग लाइंस को एक्सप्लेन करके। सो, जो लाइंस हैं वो बहुत अच्छी हैं, आपको उसके लिए एक बार ज़रूर से चैप्टर ज़रूर समझना होगा, जो कि सिर्फ वन आवर का, it's very easy. I will personally request you कि you must read this essay, और मेरा वो वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। Okay, so this was all about the summary and now let's discuss few important questions and answers. Question 1, how does Shelley's attitude to science differ from that of Wordsworth and Keats? Very important question कि जो शेले नाम के पोएट है उनका जो एटीट्यूड था साइंस को लेके वो अलग कैसे था वर्ड्सवर्थ और कीट्स के एटीट्यूड से। यानी विलियम वर्ड्सवर्थ और जॉन कीट्स ये दो पोएट्स थे, इनका एटीट्यूड साइंस को लेके अलग था, यानी ये लोग बिल्कुल साइंस को पसंद नहीं करते थे। उसी तरफ शेले एक दूसरे पोएट, एक दूसरे कवि थे जो कि साइंस को बहुत पसंद करते थे, इनफैक्ट साइंस को मद्देनजर रखते अपनी पोएट्रीज लिखते थे। तो इन लोगों में क्या डिफरेंस है?
Answer is Wordsworth and Keats have opposite views on science as compared to Shelley. तो जो विलियम वर्ड्सवर्थ और कीट्स हैं, इनके बहुत ही ऑपोजिट, बहुत ही उल्टे विचार थे साइंस को लेके अगर शेले से कंपेयर करें तो। Wordsworth in one of his poems praises the beauty of nature and how science misshapes it. तो जो विलियम वर्ड्सवर्थ हैं वो अपनी कुछ कविताओं में बहुत तारीफ करते हैं नेचर की सुंदरता के बारे में, नेचर की ब्यूटी के बारे में, और ये बताते हैं कि कैसे साइंस ने और वैज्ञानिकों ने उस ब्यूटी को, सुंदरता को मिस शेप कर दिया, यानी पूरा स्ट्रक्चर, पूरा शेप बर्बाद करके रख दिया है हमारे नेचर का। Keats goes on to say that philosophy is destructive. और दूसरी जगह जो जॉन कीट्स थे उन्होंने अपनी कविताओं में बताया कि जो फिलोसफी है, यानी जो साइंस है, जो डीप थिंकिंग करने वाले साइंटिस्ट हैं, वो बहुत डिस्ट्रक्टिव है, यानी नेचर की बर्बादी करने पे तुले हुए हैं। Shelley on the other hand has an appreciative tone towards science. लेकिन जो शेले हैं, दूसरे हाथ पे अगर बात करें तो उनका एक एप्रिशिएटिव टोन है साइंस को लेके, यानी कि वो साइंस को, विज्ञान को बहुत उसकी तारीफ करते हैं और साइंस एंड लिटरेचर को साथ लेके चलते हैं, यानी अपनी कविताओं में साइंस के लॉजिक और उनके कॉन्सेप्ट्स को अप्लाई करते हैं और जहाँ भी मौका मिले अपनी पोइट्रीज में साइंस के बारे में ज़रूर से मेंशन करते हैं। Next question, what do you infer from Darwin's comment on his indifference to literature as he advanced in years? अब आप डार्विन जो थे, ये भी एक बहुत बड़े क्या थे, डार्विन एक बहुत बड़े पोएट थे। <clears throat> इन्फर का मतलब होता है अंडरस्टैंड। हम्म, तो जो डार्विन थे ये पोएट नहीं थे, ये एक साइंटिस्ट थे, यानी कि ये प्लांट्स एंड एनिमल्स के बारे में पढ़ते थे, बॉटनी के कुछ, अ, साइंटिस्ट थे, तो पोएट नहीं थे, ये साइंटिस्ट थे, सॉरी। तो जो डार्विन थे ये एक बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, उन्होंने कुछ कमेंट किए, यानी कुछ बातें बोली, उनके कमेंट से आप क्या समझते हैं और आपको कैसे पता चलता है कि वो लिटरेचर के प्रति बहुत इनडिफरेंट हो गए थे, यानी उनको पहले लिटरेचर पसंद थी और बाद में उनको लिटरेचर पसंद नहीं आने लगी, और जैसे जैसे एडवांस्ड इन ईयर्स, जैसे जैसे उनकी उम्र बढ़ती गई, वो लिटरेचर को नापसंद करते गए, दूर होते गए लिटरेचर से। तो ऐसा क्यों हुआ डार्विन के साथ? तो आंसर है Darwin confessed that he only gained pleasure from poetry up to the age of 30।
तो डार्विन बताते हैं कि उनको बहुत प्लेजर मिलता था, बहुत खुशी मिलती थी पोइट्रीज और कविताएं पढ़ के सिर्फ 30 साल तक की उम्र तक। He thoroughly enjoyed the works of many great poets like, और बड़े-बड़े ग्रेट पोएट्स, बड़े-बड़े जो कवि थे जैसे Shakespeare, William Wordsworth, Milton, Gray etcetera, जितने बड़े-बड़े पोएट्स थे सबका काम वो बहुत इंजॉय करते थे और पढ़ते थे 30 साल के पहले तक। Pictures and music also gave him great delight. और शेक्सपियर की पिक्चर्स, म्यूजिक पढ़ना, सुनना, ये सब उनको बहुत खुशी देता था 30 साल से पहले तक। बट ओवर द ईयर्स, जैसे जैसे उनकी उम्र बढ़ती गई, he couldn't find the taste for poetry, pictures और म्यूजिक। उनका जो टेस्ट था, उनका जो इंटरेस्ट था कविताओं को लेके, पुरानी पिक्चर्स को लेके, म्यूजिक, संगीत को लेके, वो ख़त्म होता चला गया। In fact he found the works of Shakespeare intolerably dull and reading it nauseated him. बल्कि बाद में 30 साल के बाद भी उन्होंने कोशिश करी कि चलो शेक्सपियर का कोई प्ले पढ़ लेता हूँ, कोई स्टोरी पढ़ लेता हूँ कुछ, लेकिन जब उन्होंने पढ़ा तो उनसे वो बर्दाश्त ही नहीं हुआ वो प्ले, और उनको बहुत डल और बोरिंग लगने लगा और उनको ऐसा लगने लगा कि ये सब पढ़ने के बाद मुझे नॉजियाटेड फील हो रहा है, यानी मुझे घबराहट हो रही है। तो ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि उनको पहले पसंद था और फिर बाद में जब उनकी उम्र बढ़ी तो कहीं ना कहीं वो मैच्योर हो गए और उनको लगने लगा कि साइंस को कंसिडर करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जितने भी इस दुनिया में फैक्ट्स हैं, सच्चाइयाँ हैं, उनको उनसे मतलब इंटरेस्ट आने लगे उन सब चीज़ों से, साइंटिफिक लॉजिक में उनको मज़ा आने लगा और इसलिए कहीं ना कहीं वो लिटरेचर से दूर होते गए। तो उन्होंने कहा जब मैं स्कूल में था, 30 साल तक के पहले इमेच्योर था, तब मुझे लिटरेचर में इंटरेस्ट था और उसके बाद नहीं हुआ, मैं दूर हो गया लिटरेचर से क्योंकि मुझे साइंस में इंटरेस्ट आ गया। Next question, what is the central argument of the speaker? जो स्पीकर है यानी जो हमारे एसेइस्ट हैं एस चंद्रशेखर, जिन्होंने ऐसे लिखा है, उनका सेंट्रल आर्ग्यूमेंट क्या है, यानी कि वो एक्चुअली में बात बोलना क्या चाहते हैं, क्या दर्शाना चाहते हैं इस पूरे ऐसे के through. So the answer is S Chandrasekhar through the essay Patterns of Creativity attempts to find answer to the question why is there a difference in the patterns of creativity among the practitioners in the arts and the practitioners of the sciences. तो जो हमारे एसेइस्ट है अपने ऐसे patterns of creativity के थ्रू, ये उनका एक अटेम्प्ट है, कोशिश है एक सवाल का आंसर जानने के लिए। और वो क्वेश्चन क्या है? वो क्वेश्चन ये है कि जो लोग प्रैक्टिस करते हैं आर्ट को और जो लोग प्रैक्टिस करते हैं साइंस को, जो लोग आर्ट को प्रैक्टिस करते हैं इनका अपना पैटर्न ऑफ क्रिएटिविटी यानी अपनी क्रिएटिविटी लगाने के इनके अपने खुद के पैटर्न्स हैं। और जो लोग साइंस प्रैक्टिस करते हैं यानी जो लोग साइंटिस्ट हैं, वैज्ञानिक हैं, इन ये भी क्रिएटिव होते हैं और लेकिन इनका पैटर्न ऑफ क्रिएटिविटी अलग होता है, ये अलग चीज़ें अप्लाई करते हैं अपने काम में। तो इन दोनों की patterns of creativity में डिफरेंस क्यों है और कहाँ पर है, ये, ये अलग-अलग patterns of creativity क्यों यूज़ करते हैं, ये सवाल है हमारे ऑथर का जो उन्होंने चैप्टर के स्टार्टिंग में ही पूछ लिया था। The essayist mentioned about Wordsworth who felt that interference of science destroys nature. और उन्होंने समझाते हुए पूरे ऐसे में ये भी बताया कि जो विलियम वर्ड्सवर्थ नाम के बड़े पोएट हैं, उन्होंने, उन्हें ऐसा फील होता था कि साइंस बहुत इंटरफेयर कर रहा है ना, दखल अंदाजी कर रहा है हमारे नेचर में, हमारी कुदरत में, और कुदरत को बर्बाद कर रहा है अपने एक्सपेरिमेंट्स कर करके। While there are poets like Shelley who included science in his poetry. और दूसरी तरफ बड़े-बड़े पोएट्स हैं जैसे शेले जो अपनी पोएट्री में, अपनी कविताओं में साइंस के बारे में ज़रूर मेंशन करते हैं। तो हर तरीके का एक एग्जाम्पल उन्होंने दिया है। टुवर्ड्स द एंड, और जैसे जैसे हम ऐसे के अंत की तरफ आते हैं तो जो हमारे स्पीकर हैं, जो हमारे ऑथर हैं, included an extract from Shelley's A Defence of Poetry. उन्होंने एक एक्सट्रैक्ट यानी कुछ लिखा हुआ, कुछ लाइंस इंक्लूड करी चैप्टर के एंड में शेले जो बड़ा एक पोएट है उसकी अ डिफेंस ऑफ पोएट्री नाम के ऐसे में से। And further goes on to question why no such defence of science has been written by any scientist. तो आखिरी में हमारे ऑथर पूछते हैं कि भाई जैसे शेले ने एक बड़ा ऐसे लिखा है अ डिफेंस ऑफ पोएट्री कि जो लोग पोएट्री को बुरा भला बोलते हैं तो उन्होंने अपने इस निबंध में पोएट्री के डिफेंस में, पोएट्री के बचाव में अच्छी अच्छी चीज़ें लिखी और इतनी मेहनत करके ऐसे लिखा है। तो भाई साइंस के लिए भी बड़े-बड़े पोएट्स और कितने सारे लोग बुरा भला बोलते हैं, तो क्यों किसी साइंटिस्ट ने आज तक इनिशिएटिव नहीं लिया, कोई क्यों साइंटिस्ट आज तक आगे नहीं आया कि भाई डिफेंस ऑफ साइंस नाम की किसी ने कोई बुक क्यों नहीं लिखी कि भाई साइंस के बचाव में जो लोग बुरा भला बोल रहे हैं उसके बचाव में एक बुक क्यों नहीं लिखी, उनको मुंह तोड़ जवाब क्यों नहीं दिया साइंटिस्ट ने, जैसे पोएट्स ने दिया है, जैसे शेले ने दिया है डिफेंस ऑफ पोएट्री लिख के। तो आखिरी में उन्होंने एक क्वेश्चन पूछा है और ये भी बोला है कि कहीं ना कहीं मैंने ये पूरा एक्सप्लेन करके आपको इस चीज़ पे छोड़ दिया कि अब आप बताइए क्या अच्छा है, साइंस की लिटरेचर। तो मुझे ऐसा लगता है कि उन्होंने शेले को बहुत पसंद किया है कि उसने कभी पोइट्री को बुरा या साइंस को अच्छा या साइंस को बुरा और पोइट्री को बुरा नहीं बोला, उसने दोनों को साथ लेके चला है, साइंस एंड लिटरेचर दोनों को। तो यही एक मैसेज और यही एक सेंट्रल आर्ग्यूमेंट है, जो एक सेंट्रल मैसेज है जो हमारे ऑथर हमें देना चाहते हैं।
And here we come to the end of this session. I hope आपको पूरे क्वेश्चन एंड आंसर्स और समरी अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। जो वहाँ ना मिले तो हमारी वेबसाइट पर जाइए which is magnetbrains dot com. जैसे आप वेबसाइट पर जाएंगे इस तरीके का एक पेज आपके सामने आएगा। यहाँ woven words का एक ऑप्शन दिया हुआ है। यहाँ पे अगर आपको मेरे वीडियोस देखने हैं तो उस पर क्लिक करिए। जब आप क्लिक करेंगे तो मेरे लिस्ट ऑफ वीडियोस आपके सामने आ जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल आपको सिलेबस ओवरव्यू का वीडियो देखना है तो आप इस पर क्लिक करिए एंड जब आप क्लिक करेंगे तो मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। And do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel, क्योंकि Magnet Brains free of cost quality education आपके घर तक पहुंचा रहा है। तब तक के लिए bye bye and take care.